किडनी के मरीजों के लिए रोजाना लिए जाने वाले आहार कौन से हैं? किडनी के मरीज अपनी डाइट में क्या खाएं? ऐसे कौन से आहार हैं जो डैमेज किडनी को और ज्यादा नुकसान न पहुंचाए? किडनी के मरीज रोजाना की डाइट में क्या शामिल करें? ऐसे ही कई सवाल मन में आते हैं जब बात किडनी के मरीजों की होती है। किडनी के मरीजों को उनके आहार में अक्सर कई चीजों का परहेज करना होता है। उन्हें ऐसे आहार दिए जाते हैं जिनका सेवन उनकी डैमेज किडनी के काम को और अधिक न बढ़ाए। लेकिन कौन से हैं ऐसे आहार, आइए जानते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel kidney treatment without dialysis में, जहां हम आपको किडनी और kidney diet से जुड़ी कई जरूरी जानकारी देते हैं। ऐसे ही आज हम आपको बताएंगे कि किडनी के मरीज अपनी रोजाना की डाइट में क्या खा सकते हैं, तो हमारी इस वीडियो को पूरा देखें बिना स्किप किए हुए। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का विषय। किडनी के मरीजों को उनके खाने में कई चीजों का परहेज करना होता है। उन्हें हमेशा ऐसे आहार लेने होते हैं जो उनकी डैमेज किडनी के काम को न बढ़ाएं, क्योंकि जिनकी किडनी खराब होती है उनका पाचन तंत्र कमजोर होता है। इसलिए किडनी के मरीजों की डाइट में सबसे पहले इस बात का ध्यान रखना होता है कि उन्हें ऐसी डाइट दी जाए जिसको किडनी के मरीज आसानी से पचा सकें। ऐसे आहार जो जल्दी डाइजेस्ट नहीं हो पाते वो बॉडी में क्रिएटिनिन का निर्माण कर सकते हैं। इसलिए मरीजों के आहार को लेकर इस बात का खास ध्यान रखना होता है। चलिए शुरू करते हैं किडनी के मरीजों के सुबह के नाश्ते से। सुबह नाश्ते में किडनी के मरीज करीब सात से साढ़े सात के बीच आधा कप चाय और दो आटे वाले बिस्किट रोजाना ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, कई किडनी के मरीजों को दूध वाली चाय अलाउड नहीं होती, तो ऐसे लोग काली चाय पी सकते हैं। इसके बाद किडनी के मरीज आठ से नौ बजे के बीच गेहूं का दलिया, प्याज की भरवा रोटी, घी की भरवा रोटी या फिर आटे की सेवई खा सकते हैं। इनमें से कोई भी आहार किडनी के मरीज रोजाना अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं, लेकिन मीठा दलिया किडनी के ऐसे मरीज ना खाएं जिनकी किडनी मीठे की वजह से खराब हुई हो। इसके बाद लगभग साढ़े ग्यारह बजे यानी कि नाश्ते के बाद और दोपहर के खाने के पहले किडनी के मरीज कुछ फल खा सकते हैं। इसमें वो सेब, नाशपाती, लाल अंगूर, अमरूद और पपीता खा सकते हैं। अमरूद का सेवन बीज निकाल कर करें और पूरे दिन में फल सिर्फ सौ ग्राम ही खाना है। इसके बाद दोपहर के खाने में किडनी के मरीज रोटी, सब्जी, दही, धुली मूंग की दाल और उबले हुए चावल खा सकते हैं। दही का सेवन बिना डॉक्टर की सलाह के ना करें और दही आपको सिर्फ गाय के दूध या डबल टोन दूध से बना ही खाना है। धुली मूंग दाल का सेवन रोजाना नहीं करना है। इसके अलावा अगर डॉक्टर अलाउ करें तो किडनी के मरीज अरहर दाल भी खा सकते हैं। सब्जी में किडनी के मरीज रोजाना घिया, टिंडा, तोरी, परवल और कद्दू को शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा करेला, लाल शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, गाजर, ये सभी सब्जियां किडनी के मरीज दस दिन में एक बार खाएं।
वो भी डॉक्टर की सलाह के बाद, क्योंकि सभी किडनी के मरीजों की रिपोर्ट्स अलग-अलग होती हैं। इसके बाद उन्हें साढ़े तीन से चार बजे के बीच आधा कप काली चाय और दो आटे वाले बिस्किट्स लेने हैं। इसकी जगह चाहे तो आप मुरमुरे भी खा सकते हैं, यदि आप चाय न पीना चाहें तो। इसके बाद पाँच से छः बजे के बीच आप आटे का पतला सा नमकीन चीला खा सकते हैं। इसके बाद रात को लगभग आठ से साढ़े आठ के बीच खाने में रोटी और सब्जी ही आपको खाना है। तो ये है कुछ ऐसे आहार जिनका सेवन किडनी के मरीज रोजाना कर सकते हैं। जब किसी की किडनी में खराबी आ जाती है तो अक्सर लोग इसके लिए एलोपैथी इलाज लेते हैं, जिसके चलते उन्हें डायलिसिस के दर्द को झेलना पड़ता है या फिर उन्हें किडनी ट्रांसप्लांट के खर्चे को उठाना पड़ता है। उस पर एलोपैथी इलाज उन्हें इस बात की कोई गारंटी नहीं देता कि डायलिसिस या ट्रांसप्लांट से उनकी किडनी पूरी तरह स्वस्थ होगी भी या नहीं। अगर आप अपनी किडनी के लिए आयुर्वेदिक इलाज लें तो यह आपके लिए सबसे अच्छा उपचार है। इसमें ना तो डायलिसिस की आवश्यकता होती है और न ही किडनी ट्रांसप्लांट की नौबत आती है। आयुर्वेदिक इलाज में सिर्फ मरीज को दवाइयां ही खानी होती हैं। इसके साथ सही आहार का चुनाव करना होता है। हमने आपको अपने आज की वीडियो में इस बात की जानकारी दी है कि किडनी के मरीज अपने रोजाना के आहार में क्या ले सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। जिनकी किडनी स्वस्थ है और वो अपनी किडनी को हमेशा स्वस्थ रखना चाहते हैं तो आप अपने जीवन में योग और आयुर्वेद को जरूर शामिल करें। इससे आपका स्वास्थ्य ठीक रहता है और आपकी किडनी भी सही ढंग से अपना काम करती है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप किडनी की समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको किडनी से जुड़ी सारी समस्याओं का समाधान मिलता है। कर्मा आयुर्वेदा में कुशल डाइटिशियन मौजूद हैं जो किडनी के मरीजों को कौन सी डाइट लेनी सही है और कौन सी नहीं, इस बात को ध्यान में रखते हुए मरीज को सही आहार की जानकारी देते हैं। अगर आप डायलिसिस और किडनी ट्रांसप्लांट से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र से संपर्क कर सकते हैं। आप किसी भी वक्त हमें कॉल करके हमसे संपर्क कर सकते हैं और एक्सपर्ट्स की राय ले सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें, साथ ही इसको शेयर करना ना भूलें। वीडियो से जुड़ा कोई सवाल या सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं।